नमस्कार, Astroyogi में आपका स्वागत है। मैं हूं आचार्य आशीष डंगवाल और आज हम बात करेंगे इस वीडियो में दैनिक राशिफल की। दर्शकों, शुरू करने से पहले खास अपील, अभी तक अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें, लाइक भी करें और अपने मित्रों को शेयर भी करें।
राशि मेष ओवरव्यू।
आज आप खुद को बुरी संगत में फंसा हुआ पाएंगे, जिससे आपकी छवि बिगड़ सकती है। अब आपको जरा संभल कर चलना चाहिए, क्योंकि इंसान अपनी संगति से ही पहचाना जाता है। बुरे लोगों के साथ से आपको बहुत नुकसान हो सकता है।
राशि मेष रोमांस।
आज अपने साथी से प्यार की छोटी निशानी या उपहार आपको खुशी प्रदान करेगा। जिस उपहार के बारे में आपने सोचा भी न था, वो आपको तहे दिल से खुशियां प्रदान करेगा। इस कारण आप भरपूर खुशी एवं प्यार का अनुभव करेंगे, जिससे आज रोमांस भरा दिन महक उठेगा।
राशि मेष करियर।
हालांकि आने वाला समय चुनौतियों से भरा है, लेकिन अब आपको सकारात्मक परिणाम ही मिलेंगे। बाधाएं खत्म हो जाएंगी और आप आसानी से अपने काम पर ध्यान लगा सकेंगे। आज खुद को शांत रखने की कोशिश करें।
राशि मेष फाइनेंस।
पैसे रुपए के मामले में आज आपको थोड़ा सावधान रहना पड़ेगा। भविष्य के लिए पैसा बचाने के लिए ये भी सावधानी रखना जरूरी है कि आप अपना पैसा किन बचत योजनाओं में लगा रहे हैं। अगर अचानक कोई पैसा आज हाथ लगे तो उसे तुरंत बैंक में जमा कर दीजिए।
राशि मेष हेल्थ।
आज आपको थोड़ी सावधानी बरतने की आवश्यकता है, जिससे आप अच्छा स्वास्थ्य कायम रख सकें। अपने आप को विवादास्पद स्थितियों से दूर रखें ताकि आप किसी मानसिक उलझन में न पड़ें। आप उन कामों से दूर रहें जिनसे आपका मूड खराब हो सकता है। सिर्फ खाने के लिए न खाएं, बल्कि आपको इसमें सावधानी भी बरतने की आवश्यकता है। ध्यान रखें कि पौष्टिक भोजन ही आपको स्वस्थ रखने में सहायक होगा।
राशि वृष ओवरव्यू।
आज आप अपना ज्यादा समय अपने परिवार के साथ गुजारेंगे। आपके अपनों का साथ आपको बहुत खुशी देगा। अपने प्रति उनकी चाहत और इज्जत को देखकर आप फूले नहीं समाएंगे। आप भी अपने प्रियजनों को दिखाएं कि आप भी उन्हें कितना प्यार करते हैं। उनके साथ पूरा मजा लें।
राशि वृष रोमांस।
आज आपको अपने ईमेल बॉक्स में या फोन पर कोई सरप्राइज मिल सकता है, क्योंकि कोई नया दोस्त आपके प्रति अपना प्यार इजहार करेगा। हैरत में पड़ने की बजाय इसे प्यार और खुले दिल से स्वीकार करें। इस रिश्ते का भविष्य सुनहरा है।
राशि वृष करियर।
आज आपको ये सूचना मिल सकती है कि आपका स्थानांतरण किसी अन्य शहर में कर दिया गया है अथवा आपने स्वयं ही शहर को छोड़कर अन्यंत्र जाने की ठानी है। आप जल्दी ही अपने आप को अपने काम के जरिए सिद्ध कर दिखाएंगे। ये एक सकारात्मक मोड़ है, इसलिए घबराने की जरूरत नहीं है।
राशि वृष फाइनेंस।
यदि आपके मन में अपना मकान बेचने का विचार है तो उसे बाजार में उतार दें। आज ऐसा दिन है जिसमें आप पुराने सौदों को बेच सकते हैं। वे व्यक्ति जो आज अपना मकान बेचते हैं अथवा खरीदते हैं, उनके लिए आज का दिन मुनाफा देने वाला है। ऐसे मुनाफे वाले दिन हमेशा नहीं आते, अतः आपको इसका भरपूर लाभ उठाना चाहिए। ऐसे मामलों के लिए जिन व्यवसाय के बारे में बातचीत जारी है, आपका दिन सर्वश्रेष्ठ है।
राशि वृष हेल्थ।
अगर आपको हाई और लो ब्लड प्रेशर की शिकायत है तो आज आपको अपनी सेहत का ख्याल रखना होगा। अपनी स्थिति की बेहतरी के लिए जीवन शैली में बदलाव लाएं। किसी भी सकारात्मक सुधार को एक चिन्ह मान लीजिए जो आपको सही रास्ता दिखा रहा है। आज हल्की फुल्की कसरत कीजिए।
राशि मिथुन ओवरव्यू।
आज आप घर में ही खुशी भरा दिन गुजारेंगे। खुशी के लिए ये जरूरी नहीं है कि आप कहीं बाहर पैसा खर्च करके ही मजा लें। कभी-कभी जिंदगी में छोटी-छोटी चीजें भी बहुत खुशी देती हैं। अपनों के साथ कुछ अच्छा समय व्यतीत करें। ये पल आपको बहुत खुशी देंगे।
राशि मिथुन रोमांस।
आज आपको अपने पार्टनर से एक नायाब तोहफा मिल सकता है। शुक्रिया और प्यार अदा करें। आपकी कोशिशों से रिश्ते में बहार आ सकती है। दिन भर आनंद करें।
राशि मिथुन करियर।
आज विदेश से आपको खुशखबरी मिल सकती है, खास तौर से यदि आप विद्यार्थी हैं और आपने विदेश में कहीं दाखिले या छात्रवृत्ति के लिए आवेदन किया है तो ये खुशखबरी विदेश में आपकी नौकरी से संबंधित भी हो सकती है। विद्यार्थियों की पढ़ाई आगे बढ़ती रहेगी और उनका ध्यान इस समय अपनी पढ़ाई पर ही रहेगा।
राशि मिथुन फाइनेंस।
अगर आप व्यवसाय में हैं तो आपको कुछ ऐसे इनाम मिलने वाले हैं जिनके बारे में आपने सोचा भी नहीं था। आपको अपने सहयोगियों से कोई कीमती तोहफा भी मिल सकता है। ये भी हो सकता है कि उनकी सहायता से आपको कोई बड़ी सफलता मिल जाए और आपका फायदा हो। अपने व्यवसाय के लिए आप इसे बड़ी धरोहर समझिए।
राशि मिथुन हेल्थ।
आज तनाव की स्थिति बन सकती है, इसलिए काम पर या घर पर इस बात का ध्यान रखें। यह परेशानी बढ़ सकती है अगर आप नकारात्मक सोच रखते हैं। खुद में सकारात्मक सोच लाएं और जीवन का आनंद लें। साथ ही खुद को किसी नए कार्य में लगाएं ताकि आप नकारात्मक सोच से बच सकें।
राशि कर्क ओवरव्यू।
आज आप पाएंगे कि सत्ता से जुड़े लोगों के साथ आपके संबंध बहुत प्रगाढ़ हैं। इनमें से कोई व्यक्ति आज आपकी मदद को आगे आएगा। जरूरत पड़ने पर इनकी मदद लेने से पीछे ना रहें, लेकिन ये बात भी ध्यान में रखें कि भविष्य में जरूरत पड़ने पर आपको उनके एहसान का बदला चुकाना पड़ेगा।
राशि कर्क रोमांस।
आपके रोमांटिक जीवन में गलतफहमी व मतभेद के कारण कलह होने की संभावना है। अपने किसी विश्वासपूर्ण दोस्त को सुलह कराने को कहें। समय के साथ ही संबंध सामान्य होंगे।
राशि कर्क करियर।
आज आपको अपने जीवन के बहुत से क्षेत्रों में सफलता मिलने से खुशी होगी। आप पाएंगे कि आपके घर व करियर में सब कुछ आपकी सोच के अनुसार ही हो रहा है। पारिवारिक रिश्ते इस समय मधुर हैं और कोई भी तनाव आसानी से दूर हो सकता है। घर में सुख शांति भरा माहौल होने के कारण अंत में आपको आराम मिलेगा। आज आपको पूरा मजा लेना चाहिए।
राशि कर्क फाइनेंस।
आपके व्यापार में आने वाले इस कठिन समय से निपटने के लिए आपको सबसे पहले समय निकालकर बैठना होगा व सही योजना बनानी होगी। इस विषय में चिंता ना करें। आपकी कुशलता व गुणवत्ता के चलते आप कठिन से कठिन समय में भी पार पा लेंगे। ऐसा तो कभी भी नहीं होता है कि हमेशा ही अच्छा समय चलता रहे। ये कठिन समय भी जल्दी से निकल जाएगा। आपको सही समय पर सही निर्णय लेने की आवश्यकता है।
राशि कर्क हेल्थ।
आज आप अपने शारीरिक स्वास्थ्य पर न ध्यान लगाकर अपने मानसिक सुधार पर ध्यान देंगे। आज आप परेशान रहेंगे और आत्मविश्वास भी कम रहेगा। अगर आप किसी परेशानी से जूझ रहे हैं तो उसे खत्म करने का समय आ गया है। आपका मूड गंभीर तो नहीं रहेगा, मगर इससे दूसरे प्रभावित होंगे। इसलिए आप आज कुछ समय निकालकर इसका कारण जानने की कोशिश करें।
राशि सिंह ओवरव्यू।
आखिरकार वो वक्त आ ही गया जबकि आपको व्यवस्थित हो जाना चाहिए। आज अपनी जिंदगी का सबसे मुश्किल क्षेत्र चुन लें, वो चाहे पैसे से संबंधित हो, घर से या फिर काम से संबंधित हो, और उस पर काम करना शुरू कर दें। उस क्षेत्र के हर पहलू को सुलझा लें। कल से शायद आप खुद को एक अलग रास्ते पर पाएं। इससे भविष्य में आपकी उत्पादन क्षमता बढ़ेगी।
राशि सिंह रोमांस।
अगर आप अकेले माता या पिता हैं तो पार्टनर मिलने की कम संभावना है। आज आपकी जिंदगी में कोई नया व्यक्ति आ सकता है जो आपको हैरत में डाल देगा। आप निश्चित रूप से ये ना सोचें कि वो आपका पार्टनर ही होगा, पर आपके अंदर लंबे समय से बुझी चिंगारी को जला सकने में समर्थ होगा।
16 फरवरी 2015 राशि सिंह करियर।
इस समय आप बदलाव के बारे में सोच रहे हैं, फिर चाहे वो बदलाव अपनी संस्था के भीतर ही क्यों ना हो। अभी आपके दिमाग में किसी काम को लेकर बेचैनी बनी हुई है। बदलाव की संभावनाओं को लेकर आप उस उच्च अधिकारी से बात करें जिस पर आप पूरी तरह से भरोसा कर सकते हैं।
राशि सिंह फाइनेंस।
हो सकता है कि पैसे से जुड़े किसी मामले में आज आप जोश में आकर कोई गलत फैसला कर बैठें, इसलिए आज कामकाज के समय या कोई आर्थिक फैसला लेते समय आप अपनी भावनाओं पर पूरा नियंत्रण रखें। जरूरी नहीं कि हर आदमी हर समय अच्छा ही निर्णय ले, इसलिए हो सकता है आपका कोई फैसला आपका ही नुकसान कर दे, इसलिए जरा संभल कर निर्णय लें।
राशि सिंह हेल्थ।
आज आप पाएंगे कि अचानक आपका स्वास्थ्य बिगड़ रहा है। ये आपको गहन चिंता में डाल सकता है, जिससे आपको मानसिक दुविधा भी होगी। आप होशियार रहें और स्वयं जरूरत अनुसार उपचार भी करें। इससे आप थोड़ा हल्का भी महसूस करेंगे।
राशि कन्या ओवरव्यू।
आज आप समझ नहीं पाएंगे कि क्या करें। शांति से बैठ जाएं और सोचें कि आपकी इस उलझन का कारण क्या है। जरूरत पड़े तो अपने किसी करीबी मित्र से इस बारे में खुलकर बात करें। इससे आपके दिमाग में स्पष्टता आएगी।
राशि कन्या रोमांस।
आज के दिन आप अपने साथी के साथ सहयोग की अपेक्षा करेंगे और वो भी आपको पूर्ण रूपेण सहयोग देने में खुशी महसूस करेगा। आप अपने साथी से सहयोग लेने में न हिचकें, क्योंकि वो आपको सहयोग देने की भरपूर कोशिश करेगा। फलस्वरूप आपको अपनी मेहनत का अच्छा फल मिलेगा।
राशि कन्या करियर।
आज आपको कार्यालय में थोड़ा सावधान रहने की जरूरत है। अपने सहकर्मियों के बारे में किसी भी अफवाह को नजरअंदाज करें। अगर आप नहीं चाहते कि कोई आपके बारे में अफवाह फैलाए तो आप भी किसी के बारे में अफवाह न फैलाएं। अगर आप अपने कार्यालय में गलत व्यवहार करेंगे तो आपके उच्च अधिकारी और सहकर्मी भी आपके साथ अच्छी तरह से पेश नहीं आएंगे।
राशि कन्या फाइनेंस।
आज वह समय है कि आप अपने व्यवसाय को बढ़ाने के लिए कुछ नीति निर्धारित करें और यह सोचें कि कैसे अपनी सेवा या अपना सामान ज्यादा से ज्यादा ग्राहकों को मुहैया करा सकें। इसके लिए अपने सामान या सेवा का विज्ञापन कीजिए। आज सारे विकल्पों पर ध्यान देते हुए लोगों तक अपनी पहुंच बनाइए, फिर लंबे समय तक आपको इसका लाभ मिलता रहेगा।
राशि कन्या हेल्थ।
आज आपको छुट्टी की आवश्यकता है। फिल्म देखें, दोस्तों के साथ फोन पर बात करें या फिर कुछ भी ऐसा करें जिससे आपका मनोरंजन हो। आप खुद पर ज्यादा दबाव ना डालें। आज आपको अपने दिमाग को आराम देने की आवश्यकता है ताकि आप कार्य करने की क्षमता और मानसिक क्षमता को फिर से पा सकें, जो कि थकावट और तनाव के कारण आप खो चुके थे।
राशि तुला ओवरव्यू।
आज आप किसी सामाजिक समारोह के बाद अपने घर को समेटने में लग जाएंगे। घर को ठीक-ठाक करें और कुछ आराम भी कर लें। आपने समारोह का खूब मजा लिया, लेकिन अब अपनी जिम्मेदारियों को पूरा करने का वक्त है।
राशि तुला रोमांस।
आज आप याद रखें कि घास की दूसरी तरफ हमेशा हरियाली नहीं होती, खासकर प्यार के मामले में। अगर आप आज अवैध रिश्ते के लिए किसी के द्वारा प्रलोभित किए जाएं, तो बैठकर ठंडे दिमाग से अच्छी तरह सोचें और अपने पार्टनर की खासियतों को याद करें। आप उसी रास्ते को चुनें जो जिंदगी की लंबी दौड़ में आप दोनों के लिए बेहतर है।
राशि तुला करियर।
आज शायद काम के सिलसिले में आपको विदेश जाने का मौका मिले। इससे आपको बहुत खुशी मिलेगी और साथ ही अपने हम उम्रों के बीच पहचान भी बनेगी। इस अवसर को हाथ से न जाने दें, क्योंकि इससे आपको पहचान मिलेगी।
राशि तुला फाइनेंस।
आज आपको अधिक खर्च के कारण सामने आने वाली स्थिति का सामना करना होगा। वो अतिरिक्त खर्चा हालांकि आपकी जेब पर भारी था, लेकिन आपने हिम्मत करके उसे खरीद डाला। आज आपको अपनी वित्तीय स्थिति का सही लेखा जोखा रखना होगा।
राशि तुला हेल्थ।
आज आपका मन व्यायाम में लगेगा। लंबे समय के अंतराल के बाद आज आपका मन फिर से व्यायाम करने में लगेगा। आप चाहेंगे कि जल्दी ही आप अपने शरीर को पहले वाली स्थिति में ले आएं। लेटने में 30 मिनट लगाने से अधिक आपको 30 मिनट जिम में काम करना अच्छा लगेगा।
राशि वृश्चिक ओवरव्यू।
आज परिस्थिति आपको चाहे कितना भी उकसाए, घर की शांति भंग ना होने दें। कभी-कभी अपने गुस्से को पी जाने में ही भलाई होती है। आप अपने गुस्से को पूरी तरह से काबू में रखें। गुस्से पर काबू नहीं रखा तो अपनों के बीच दूरियां आ सकती हैं। झगड़े से आपको कोई लाभ नहीं होगा, बल्कि आपकी परेशानियां और बढ़ जाएंगी।
राशि वृश्चिक रोमांस।
रोमांटिक पक्ष में सावधानी की आवश्यकता है, क्योंकि लड़ाई झगड़े व नोकझोंक की पूरी आशंका है। आप अपने बोलने पर संयम रखकर स्थिति को सामान्य रख सकते हैं। यदि साथी खराब मूड में हो तो क्रोध में आकर संबंधों को और ना बिगाड़ें।
राशि वृश्चिक करियर।
आपके सहकर्मी आपका जीना दूभर कर सकते हैं। आज अपना आत्मविश्वास बनाए रखें। कार्यालय में ध्यान रखें कि आपकी पीठ के पीछे क्या हो रहा है। जिस बड़े प्रोजेक्ट को आप पाने की उम्मीद कर रहे थे, उस पर आपके सहकर्मियों की नजर है। इस समय आपके लिए ये अच्छा है कि आप अपने काम पर पूरी तरह से जुट जाएं। आपके उच्च अधिकारी आपकी मेहनत को जरूर पहचानेंगे और ये अवसर आपको ही देंगे।
राशि वृश्चिक फाइनेंस।
आज के दिन कई अच्छे वित्तीय अवसर आपके समक्ष होंगे। बहरहाल उनका सही लाभ उठाने के लिए आपको सही योजना व निर्णय का सहारा लेना होगा। ये योजना लंबे समय तक चलने वाली वित्तीय समयावधि की होनी चाहिए। अल्पावधि की योजनाओं के निर्णय भी आपको लाभ ही पहुंचाएंगे, लेकिन इसके लिए आपको सही खोज व बारीक नजर अवश्य रखनी होगी।
राशि वृश्चिक हेल्थ।
आज आप पाएंगे कि छोटी मोटी बीमारी लेकर आप डॉक्टर के पास जाएंगे। ये आपने अच्छा सोचा, क्योंकि आप नहीं चाहते कि कोई भी बीमारी या समस्या का इलाज ना हो। जो भी हिदायतें या सलाह आपको पढ़े लिखे डॉक्टर से मिले उस पर जरूर ध्यान दें, क्योंकि ये सलाह आपकी सेहत के लिए फायदेमंद होगी।
राशि धनु ओवरव्यू।
आज शायद आप बहुत ही चिंतित रहेंगे। अपनी चिंता को दूर करने के लिए अपने परिवार और दोस्तों के साथ कुछ समय बिताएं। आपकी ये चिंता अस्थायी है जो जल्दी ही खत्म हो जाएगी। आज आपका झुकाव अपने प्रियजनों के साथ समय गुजारने की ओर होगा।
राशि धनु रोमांस।
आज का दिन आपके रोमांस के लिए उत्तम संकेत लाया है। अकेले लोगों का उनके पार्टनर से मिलन होगा। अगर रिश्ते में पहले से बंधे हैं तो आप आज जान पाएंगे कि वो पार्टनर आपसे कितना प्यार करता है। उसे आप भी ढेर सारी खुशी और प्यार देने की कोशिश करें, वो खुश होगा।
राशि धनु करियर।
आज का दिन व्यावसायियों के लिए श्रेष्ठ है, क्योंकि वे अपने प्रतियोगियों से बेहतर स्थिति में रहेंगे। आज के दिन कुछ आर्थिक लाभ मिलने की संभावना है, लेकिन ध्यान न दिए जाने पर वे हानि में भी बदल सकते हैं। पार्ट टाइम काम कर रहे कर्मचारियों के लिए व्यस्तता से भरा दिन होगा।
राशि धनु फाइनेंस।
आप पर आर्थिक दबाव चाहे जैसा हो, आप अपनी क्षमता से उन दबावों को झेल जाएंगे। बस आप अपना लक्ष्य निर्धारित कीजिए, उसके लिए एक ठोस योजना बनाइए, उस योजना पर काम कीजिए। देखिए, आप सामने आई एक एक आर्थिक चुनौती का जमकर सामना करते हुए अपने लक्ष्य को छू लेंगे।
राशि धनु हेल्थ।
दिन की शुरुआत के साथ आप कुछ अच्छा महसूस नहीं करेंगे। अगर आप अपने स्वास्थ्य को लेकर ज्यादा परेशान हैं तो डॉक्टर को अवश्य दिखाएं। अन्यथा आप अपने दिमाग को आराम दें, क्योंकि आप कुल मिलाकर स्वस्थ हैं। आप अपनी परेशानी एक तरफ रख दें और आराम से सोचें।
राशि मकर ओवरव्यू।
आज आप अपने काम से संबंधित यात्रा की तैयारी करेंगे। ये यात्रा आपको सफलता दिलाएगी। इस यात्रा पर जाते समय अपने बिजनेस कार्ड साथ ले जाना न भूलें। हो सकता है वहां आपकी मुलाकात कुछ नए लोगों से हो।
राशि मकर रोमांस।
आज आपका साथी आपको प्यार के इजहार से हैरान कर देगा। आप दोनों ने संबंध सुधारने के लिए जो प्रयास किए हैं, ये उसी का फल है। आप भी प्रेम प्रदर्शित करें व अपने प्रेमी के लिए कुछ आश्चर्यजनक परिस्थितियां पैदा करें। इससे आपके संबंध को नई गहराई मिलेगी।
राशि मकर करियर।
आज शायद आप अपने पारिवारिक व्यवसाय से जुड़ने के बारे में सोचेंगे। पहले आप इस प्रस्ताव को लेकर कुछ घबराए हुए थे, लेकिन अब आपको ये प्रस्ताव अच्छा लगने लगा है। आप पूरा भरोसा रखें, अगर आप इस समय इस प्रस्ताव को स्वीकार कर लेते हैं तो बाद में आपको पछतावा नहीं होगा। यह आपका सबसे बेहतर चुनाव होगा।
राशि मकर फाइनेंस।
यदि हाल ही में आपने किसी जमीन जायदाद में निवेश किया है तो आप देखेंगे कि किस प्रकार आपका निवेश लाभकारी हो रहा है। यह भी हो सकता है कि आप किसी जमीन का सौदा कर लें और उसे किसी ग्राहक को लाभ लेकर बेच दें। इससे भी आप अधिक धन अर्जित कर सकते हैं। आप अपने सारे अवसर खुले रखें ताकि किसी भी निवेश के लिए आपको अधिक सोचने की आवश्यकता ना पड़े।
राशि मकर हेल्थ।
आज आप थोड़ा बीमार महसूस करेंगे। आपको ऐसा लगेगा कि ये न खत्म होने वाला किस्सा है। आपको पता लगेगा कि आपके दोस्त और घरवाले भी आपकी चिंता करते हैं। आप ऐसा जताना चाहेंगे कि आप छोटी सी बीमारी से ग्रस्त हैं, परंतु सभी आपकी चिंता करते हैं। आज आपको दूसरों की खुशी के लिए खुद को डॉक्टर को दिखाना होगा ताकि वे अच्छा महसूस करें।
राशि कुंभ ओवरव्यू।
आज आपको अपने विचारों को स्पष्टता से अभिव्यक्त करने की कोशिश करनी चाहिए। आप बेमिसाल विचारों से भरे हैं, लेकिन ये विचार अपना महत्व खो देंगे अगर आप उन्हें सही तरह से व्यक्त न कर पाएं। जो बोलें धीरे और स्पष्टता से बोलें। साथ ही इस बात का ध्यान दें कि सुनने वाला व्यक्ति आपको अच्छी तरह से समझ पा रहा है या नहीं। पूरा प्रयास करें कि दूसरा व्यक्ति वही समझे जो आप कहना चाह रहे हैं। इससे आप अंत में बहुत सी परेशानियों से बच सकेंगे।
राशि कुंभ रोमांस।
आज आप अपने रिश्तों को रोमांस से भरपूर पाएंगे, जबकि आप एक लंबे समय से साथ-साथ हैं। बच्चों एवं माता-पिता की उपस्थिति के बावजूद भी आज आप कुछ खास नयापन पाएंगे। ये आपके रिश्तों की गर्माहट का एक अच्छा सूचक है। इसे प्रकट करने से न हिचकिचाएं।
राशि कुंभ करियर।
आत्मविश्वास में वृद्धि ही आपकी व्यावसायिक सफलता की कुंजी है। खुद को नेता साबित करने के लिए आपको चुनौतियों को स्वीकार करने के लिए तैयार रहना चाहिए। काम को चलाने की आपकी आदत के कारण आपके काम का बोझ व मानसिक दबाव बहुत बढ़ सकता है। इसलिए खुद पर भरोसा रखें और पूरी मेहनत से काम करें।
राशि कुंभ फाइनेंस।
विदेश से होने वाले लेन देन या साझे के काम से अच्छे लाभ के संकेत हैं। खासकर किसी विदेशी पार्टी से साझेदारी की सोच रहे हैं तो बातचीत के लिए यह बहुत बढ़िया समय है। जो लोग किसी यात्रा पर निकले हैं उन्हें अपने कार्यक्रम में बदलाव भी करना पड़ सकता है, क्योंकि इस दौरान उनके व्यवसाय में कोई नई प्रगति हो सकती है। आप कोई नया काम भी शुरू कर सकते हैं जिससे आपकी संस्था को अच्छे लाभ मिलेंगे।
राशि कुंभ हेल्थ।
आज आप किसी छोटी बीमारी से ग्रस्त हो सकते हैं, जैसे दांत दर्द, सिर दर्द आदि। आपको जो दर्द है उससे हालत का अंदाजा नहीं लगाया जा सकता। दर्द का तुरंत उपचार करें, परेशानी जल्दी ही खत्म होगी। अगर लंबे समय से दांत में परेशानी है तो डॉक्टर को दिखा दें।
राशि मीन ओवरव्यू।
आज आप जुबान पर काबू रखें, वरना अपने प्रियजनों को ठेस पहुंचा बैठेंगे। बेकार की बातें करने से परहेज करें और अपने रिश्तों को और अधिक मजबूत बनाने की कोशिश करें। साथ ही ध्यान रखें कि आप अपने कटु शब्दों से किसी का मूड ही खराब न कर दें।
राशि मीन रोमांस।
आज कोई व्यक्ति आपकी जिंदगी में खुशी और उत्साह लाएगा। ये अनुभव तब होगा जब आप उससे एकाएक मिलेंगे, उसके साथ प्यार और भावनाएं खुलकर बांटेंगे।
राशि मीन करियर।
आज आप अपने कार्यक्षेत्र में हुई प्रगति पर नजर डाल सकते हैं और देख सकते हैं कि आपने क्या पाया है। इस सफलता को प्राप्त करने में जिन लोगों ने आपकी मदद की है, आपको उन्हें धन्यवाद कहना नहीं भूलना चाहिए। उनकी मदद के बिना आप वहां नहीं पहुंच सकते थे जहां आज आप हैं। आगे बढ़ने का अपना रास्ता ध्यान से चुनें।
राशि मीन फाइनेंस।
जो लोग भवन निर्माण या किसी और निर्माण उद्योग से जुड़े हैं, उनके लिए आज का दिन काफी फायदे वाला है। असल में आपके धंधे में तेजी का दौर चल रहा है। अब आप पर निर्भर करता है कि आप इस काम को कितनी तेजी से खींचते हैं। ध्यान रखिए कि इस आमदनी का ठीक से प्रबंधन हो, क्योंकि कोई नहीं कह सकता कि आपके धंधे में कब क्या हो। आज हो रही अच्छी आमदनी को भविष्य के लिए भी बचा कर रखिए।
राशि मीन हेल्थ।
आज आपकी सेहत अच्छी रहेगी और मनोबल ऊंचा रहेगा। आज आप गंदी आदतों से निजात पाना चाहेंगे और कुछ नया करेंगे। धूम्रपान से दूर रहें और ताज़ा जूस पीने की आदत डालें। आप इस सकारात्मक ऊर्जा का इस्तेमाल अपनी सेहत को ठीक करने में लगाएं। इससे आप अपने मूड और ऊर्जा स्रोत में काफी अंतर देख पाएंगे। दिन के अंत तक आपका दिमाग, शरीर और आत्मा मजबूत रहेगी।